लोकसवा चुनाव से पहले उत्राखंड में कॉंग्रस को बड़ा जटका लगा है। कॉंग्रस के पूर्वे नेता और बद्रीनात विधायक रहे। राजेंद्र भंडारी ने रविवार को बीजेपी का थामन नाम लिया। दिल्ली में उत्राकंड के सीएम पुषकर सिंग धामी और केंद्रिय मंत्री पियूष गोयल की मौजूदगी में पूर्वे विधायक राजेंद्र भंडारी बीजेपी में शामिल हुए। पौड़ी लोकसबा सीच से बीजेपी प्रत्याशी अनल बलूनी ने राजेंद्र भंडारी की बीजेपी में शामिल होने की घोशना की। इसे पहले विधायक राजेंद्र भंडारी ने एक लाइन का स्तीफा लेकर कॉंग्रियूष प्रदेश अद्यक्ष को भेजा था। इसी कव में केंद्रिय मंत्री पियूष गोयल ने क्या कुछ कहा चलिए सुनते हैं। बहुत बहुत स्वागत है राजेंद्र भंडारी जी का जिनोंने वर्षों से उत्रा खंड की बद्रिनाथ दाम की सेवा की है। अलग-अलग पदों पर रहते हुए उन्होंने जिस पिकार से अपने कारेशली से लोगों का दिल जीता। उससे बार-बार तीन बार चुनके आना यही दर्शाता है कि इनकी लोग-प्रियता और इनका प्रभाव अपने शेत्र में इनके काम के बल पर अभी भी बहुत ही तेजगती से बढ़ रहा है। इसी तरीके से इसी कड़ी में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस पिकार से पूरे देश में विकास का कार्य किया है। एक प्रष्ठाचार मुक्त भारत बनाने का कार्य किया। भारत की विरासत को विकास के साथ जोड़ते हुए। फिर एक बात भारत की हम सब की जो दरोहर है उसको संभालने सवारने का काम जो किया है। उससे प्रभावित होके उससे प्रेरित होके आज माने राजेंद्र भंडारी जी भारतिय जनता पार्टी के सदस्य की रूप में जुड़ रहे हैं। आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ और उमीद करता हूँ कि इसी प्रतिबत्ता के साथ इसी मेहनत के साथ आपका भारतिय जनता पार्टी के भी कारेकाल में लोगों में वही विखास की भावना से आप सिवा करते रहेंगे। दार नंत्री जी के कुछ सलने तित्तों में हमने आस्था ब्रत्त किये हैं। जिस दरह से देश को आगे ले जाने का काम कर रहे हैं। हम उनके पच्छिन नोबा करने का काम करेंगे। और निश्य तुरूप से भारती जन्ता पार्टी के प्रत्याश्यों को जिता करके लाईगे। चौदा विधान सभा में प्रत्याशी कॉंग्रेश, चौदा विधान सभा में जो है, कुल विधायक थे, तेरा उसमें बीजेपी की तेर एक में कॉंग्रेश का था, मैंने भी आज त्याक पत्र दी दिया है, और बीजेपी की नीतियों में पूरा विश्वास बगत गया है.